ओम शांति। आज का विषय है सच्चा Karmyogi Jeevan Kaise Banaye. इस संगम युगी ब्राह्मण जीवन का लक्ष्य है कर्मातीत स्थिति को प्राप्त करना, या कहें संपूर्ण फरिश्ता स्थिति को प्राप्त करना। तो कर्मातीत स्थिति प्राप्त करने के लिए निरंतर कर्म योगी बनना आवश्यक है। जब तक हम कर्म योगी नहीं बन सकते हैं तब तक हम कर्मातीत नहीं बन सकेंगे। तो तपस्या वर्ष में बाबा ने हमें प्रेरित किया था सेवा का पलड़ा थोड़ा सा हल्का रखकर योगाभ्यास के तरफ या तपस्या के तरफ विशेष ध्यान देना, ताकि तपस्या हमारी शक्तिशाली हो। क्योंकि जानी जाननहार बाबा जानते हैं आगे चलकर सेवा की प्रवृत्ति इतनी विशाल बेहद रीति से बढ़ने वाली है जिससे बच्चों को एकांत में बैठकर तपस्या करने का चांस नहीं मिलेगा। लेकिन इस अव्यक्त वर्ष में बाबा ने प्रेरित किया कि सेवा और तपस्या साथ-साथ चलती रहें, कर्म और योग साथ-साथ चलते रहें। जो बुद्धि रूपी तराजू है, बैलेंस है, उसमें सेवा का पलड़ा दिन प्रतिदिन भारी होने वाला है। फिर भी साथ-साथ निरंतर तपस्या चलती रहे, उसके लिए बुद्धि हमारी शक्तिशाली बनाना आवश्यक है। बुद्धि की क्षमता दिन प्रतिदिन बढ़ती रहे तो स्वतः ही सेवा करते करते निरंतर योगी बनते बनते हम संपूर्णता के मंजिल पर पहुंच जाएंगे। बाबा ने कल भी कहा, कर्म और योग ये अलग-अलग नहीं है, लेकिन साथ-साथ कंबाइंड स्वरूप हो। योग में कर्म हो और कर्म में योग हो, लेकिन ये अभ्यास हमारा सहज रीति से चलता रहे, उसके लिए हमें उसकी पूर्व तैयारी करना आवश्यक है। तो कर्म योगी की परिभाषा है, योगी का कर्म पर प्रभाव हो, न कि कर्म का योगी पर प्रभाव हो। कर्म अपनी बुद्धि को अपनी तरफ न खींचे, लेकिन अपनी शक्तिशाली स्थिति का प्रभाव हम जो सेवा करते हैं या जो कर्म करते हैं उस पर सदैव पड़ता रहे। परिणामतः अलौकिकता हमारे जीवन में बढ़ती जाएगी। सेवा में दिव्यता, अलौकिकता बढ़ती जाएगी, क्योंकि परमात्मा से जो हम दिव्य शक्तियां प्राप्त करते जाते हैं, उन शक्तियों का प्रयोग कर्म क्षेत्र में, सेवा के क्षेत्र में जो भी हम सेवा करते रहेंगे उस पर स्वतः ही पड़ता रहेगा। लेकिन एक ही साथ ये दो कार्य करने के लिए बुद्धि हमारी शक्तिशाली हो। बाबा ने एक बार कहा था, मेरे बहादुर बच्चे वो हैं, मेरे महावीर बच्चे वो हैं जो एक साथ दोनों कार्य सहज रीति से करने में सफलता प्राप्त करते हैं। एक बार एक कार्य करना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन एक बार साथ-साथ दोनों कार्य सहज रीति से सफलतापूर्वक करते रहें, ये बहादुरी का कार्य है। तो कर्म योगी बनने के लिए जो भी हमें लौकिक तथा अलौकिक जिम्मेदारी संगम युग पर मिली हुई है, वो जिम्मेदारी का बोझ जो है बाबा के कंधे पर रखकर हम स्वयं को सदा हल्के फुल्के रखें। जैसे परिवार में छोटे बच्चे जो होते हैं वो मस्त रहते हैं, हल्के फुल्के रहते हैं, कोई चिंता नहीं, कोई परवाह नहीं होती है, क्योंकि वो बच्चे कहलाते हैं। तो ऐसी अगर हम बाबा के स्वयं को बच्चे समझते हैं तो जिम्मेदारी का बोझ जो है बाबा के कंधे पर रख दें।
अगर हम स्वयं के कंधे पर रखते हैं तो मन और बुद्धि हमारी बोझिल बन जाती हैं। मन और बुद्धि सहज रीति से उड़ान नहीं भर सकती हैं। इसलिए सर्वप्रथम इस अभ्यास को बढ़ाएं। दिनचर्या में जब भी हम सेवा शुरू करते हैं, सेवा करते समय दो घड़ियां बाबा को याद करके जिम्मेदारी का बोझ बाबा को दे दें, बाबा को सौंप दें। और जहां हम कर्म करते हैं उस माहौल में दो तीन बातों का हमारे बुद्धि पर सदैव प्रभाव पड़ता रहता है। उदाहरणतः कर्म का प्रभाव बुद्धि पर पड़ता है, पहली बात। दूसरी बात, जो संगी साथी हमारे साथ में होते हैं उन्हों स्थिति का प्रभाव पड़ता है। तीसरी बात, जो वायुमंडल होता है, जिस माहौल में हम सेवा करते हैं, टेंशन वाला हो, अशुद्ध हो, भयावह हो, या जिस भी प्रकार का वायुमंडल हो, उस वायुमंडल का प्रभाव हम आत्मा पर पड़ता है। तो तीनों प्रभाव से परे रहने के लिए एक बात का अभ्यास करना आवश्यक है। सदैव हमारे बुद्धि पर ईश्वरीय नशे का प्रभाव पड़ता रहे या ईश्वरीय नशा आत्मा पर छाया रहे। जैसा हम दुनियावी रीति से देखते हैं, जिस समय कोई व्यक्ति नशे से झूमता है, नशे में खोया रहता है, उस सुध-बुध सब कुछ भूल जाता है। ये लौकिक बात है। तो ऐसे ही ईश्वरीय नशे का पावरफुल डोज अगर हम स्वयं को अमृत वेले देते हैं तो हम ये लौकिक दुनिया की सुध-बुध भूल जाते हैं। लौकिक दुनिया से परे अपने अलौकिक दुनिया में सदैव खोए रहते हैं। जैसे उस व्यक्ति की आंखें लाल हो दिखाई देती हैं, नशीली आंखें, तो ऐसे ही जो ईश्वरीय नशे में खोई हुई आत्माएं रहती हैं, उनके नयनों में भी वो ईश्वरीय नशे की झलक और फलक हमेशा छाई हुई रहती है। कोई भी व्यक्ति उसको देखकर कह सकता है कि ये ईश्वरीय नशे में चूर है।
क्योंकि जब तक ईश्वरीय नशे में चूर नहीं हो सकते हैं तब तक इस दुनिया से दूर नहीं जा सकते हैं। मन बुद्धि हमारी सदैव हल्की रहे, न सिर्फ हल्की रहे लेकिन उड़ान भरने की क्षमता उस बुद्धि में हो। न सिर्फ उड़ान भरने की क्षमता बुद्धि में हो, लेकिन लंबे समय तक बुद्धि हमारी बहुत ऊंचाई पर स्थित रहे, मग्न रहे, उसके लिए एक इनिशियल फोर्स की आवश्यकता होती है, वो है ईश्वरीय नशा। जिस समय हमारा ईश्वरीय नशा बहुत अच्छी तरह से चढ़ा हुआ रहता है तो न चाहते हमारी मन और बुद्धि ऊंचाई पर स्थित रहती है। और जिस घड़ी ईश्वरीय नशे की डिग्री नीचे आती है, ईश्वरीय नशा कम होता है, तो हमारी बुद्धि भी इस साकारी दुनिया में आती है, इस मायावी दुनिया में आती है। बाबा ने कल एक बहुत अच्छी बात बताई, चाहे कुछ भी हो खुशी हमें गुम नहीं होने देना है। शरीर भी चला जाए तो भी खुशी हमारी गुम न हो, क्योंकि सबसे प्यारी चीज हमें अपना शरीर है। जितना हमारा शरीर से प्यार है शायद किसी और बात से हो। जो सबसे प्रिय वस्तु है ये भी चली जाए फिर भी खुशी हमारी न गुम हो। अर्थात बाबा ने खुशी को बहुत इंपॉर्टेंस दिया। क्यों दिया? क्योंकि खुशी के आधार पर ही हमारी श्रेष्ठ स्थिति बनी रहती है। जब खुशी रग रग में हम अनुभव करते हैं तो हमारा नेचुरल संस्कार ईश्वरीय नशे में स्थित होने का बनता है। हम बाबा के पास आए हैं बहुत रॉयल संस्कार धारण करने के लिए। जो राजा घराने में हम जाने वाले हैं, राजे महाराजा विश्व महाराजा बनने वाले हैं, उसके लिए राजा संस्कार हमें वर्तमान समय धारण करने होंगे। लेकिन उन संस्कारों को धारण करने के लिए सबसे पहली बात है वो बेहद की खुशी और बेहद का नशा सारे जीवन भर हम अनुभव करते रहे। जितना ऊंचा नशा होगा समझ लो उतने ऊंचे संस्कार हमारे स्वतः ही बनते जाते हैं।
इसलिए एक प्रतिज्ञा स्वयं से करें, चाहे कैसे भी व्यक्ति आए, कैसी भी परिस्थिति आए, कैसी भी आपत्ति आए, कैसी भी समस्या आए, हमें स्वयं की खुशी या स्वयं का नशा कम होने नहीं देना है। इसको हर हालत में संभाल कर रखना है। सेवा के क्षेत्र में हम देखते हैं कोई व्यक्ति हमसे ऊंचा नीचा बोलता है, उस समय हम एकदम उदास हो जाते हैं, मायूस हो जाते हैं। इतनी सस्ती हमारी स्थिति नहीं है जो व्यक्ति कोई हमें ऊंचा नीचा बोलता है उसके हवाले हम उसको कर दें। ट्रेन में जाते हैं, आपके जेब में दस हजार रुपया है, नींद आपको बहुत प्यारी है, रात को सफर कर रहे हैं, नींद का त्याग करोगे, बार बार आपका ध्यान जाएगा मेरे जेब में दस हजार रुपया पड़ा है, उसका मुझे ध्यान रखना है। तो नींद से जास्ती इंपॉर्टेंस आपने उस अमाउंट को दिया। तो वैसे ही सेवा के क्षेत्र में सबसे जास्ती इंपॉर्टेंस हमें नशे को या खुशी को देना है। बाबा ने कहा सेवा अगर नहीं करते हैं या नहीं होती है वो कोई बड़ी बात नहीं, उसको छोड़ दो, लेकिन अपनी स्थिति को डिस्टर्ब नहीं करो, क्योंकि श्रेष्ठ स्थिति के आधार पर ही श्रेष्ठ सेवा स्वतः ही होती रहती है। सेवा के लिए श्रेष्ठ स्थिति की आवश्यकता है, क्योंकि सेवा के क्षेत्र में सफलता मूर्त बनने के लिए हमारे पास में दिव्य अस्त्र शस्त्र होना जरूरी है। जैसे युद्ध के मैदान में योद्धे के पास हथियार होते हैं, बारूद होते हैं, या जो भी समझो दिव्य अस्त्र शस्त्र होते हैं, तो वैसे ही इस मायावी दुनिया में हम जो रूहानी योद्धे हैं उन्हों के पास में ये दिव्य अस्त्र शस्त्र होना जरूरी है। लेकिन दिव्य अस्त्र शस्त्र होने के लिए दिव्य गुणधारी या दिव्य शक्तियों धारी तभी हम बन सकते हैं जब हमारे ऐसे संस्कार हो, ऐसे नशा खुशी हमारे पास हो, वरना दुश्मन हम पर कभी भी अटैक करके हमें हरा सकता है। चलते चलते हिम्मत हम हार देते हैं, उसका कारण यही है कि ईश्वरीय नशे का नेचुरल संस्कार हमारा नहीं बनता है। ईश्वरीय नशे का संस्कार नेचुरल हमारा बने, बुद्धि तक ना हो, मुख तक ना हो, लेकिन जीवन में सदा हम अनुभव करते रहे।
खुशी के खजाने की चाबी बाबा ने हमें दी है, वो कौन सी है? हम्म? खुशी के खजाने की चाबी कौन सी है? हाँ? मेरा बाबा। खुशी के खजाने की चाबी है सोल कॉन्शियस की स्थिति, आत्म अभिमानी की स्थिति। ये चाबी आपके पास अगर है तो आप खुशी का खजाना खोलकर जितना चाहें लूट सकते हैं, लुटा सकते हैं। जिस घड़ी माया वो चाबी छीन लेती है या छिपा लेती है या हर लेती है, उससे हम उस समय आप स्वयं को परेशान अनुभव करेंगे। परेशानियां चाबी गुम होती है तभी होती है। आप घर में देखते हैं, माताएं घर संभालती हैं, जिस समय कोई कीमती चीज रखी हुई जो पेटी होती है या अलमारी होती है, उसकी चाबी जब गुम हो जाती है तो कैसे परेशान हो जाते हैं। हम्म? जब तक वो चाबी नहीं मिलती है तब तक वो व्यक्ति परेशान नजर आता है। तो ऐसी ही ईश्वरीय जीवन में परेशानी तभी हम अनुभव करते हैं जब ये चाबी खो देते हैं। इसलिए इस चाबी को स्वयं सदा पकड़ कर रखना, पकड़ कर रखना अर्थात अच्छी तरह से उसका अभ्यास करते रहना। उस अभ्यास पर हमारी ग्रिप हो, उस पर हमारा कमांड हो, उस पर हमारा होल्ड हो, वो सहज रीति से हमारे जीवन का अंग बना हुआ हो। तो न सिर्फ उसको पकड़ना है, लेकिन उसको लगाने की भी कला को प्राप्त करना है। बार-बार उसका अभ्यास करते रहें और खुशी को अच्छी तरह से अनुभव करते रहें। तो सेवा के क्षेत्र में आंतरिक अभ्यास हमारा ये सदैव चलता रहे कि मैं निराकार ज्योति आत्मा इस इन कर्मेंद्रियों के द्वारा कर्म कर रही हूं। साक्षी होके इस देह को भी देखें, अपने देह को साक्षी होकर देखें, और जो संगी साथी हमारे कर्म क्षेत्र में होते हैं उन्हों को भी आत्मिक दृष्टि से देखें। हमारा अलौकिक जीवन हम बिता रहे हैं, लेकिन जीवन में अलौकिकता कहाँ तक आई है, इसको अगर आपको मेजरमेंट करना है, इसको अगर आपको अनुभव करना है, तो सूक्ष्म चेकिंग इस अभ्यास की आपको करनी है। कहाँ तक मैं स्वयं को ज्योति और अन्य आत्माओं को निराकार ज्योति समझता हूं, देखता हूं। दिव्यता की शक्ति मेरी कहाँ तक बढ़ी हुई है।
तो ये गुप्त अभ्यास हमारा दिन प्रतिदिन बढ़ता रहे। आप देखेंगे ईश्वरीय जीवन में कोई भी इस प्रकार की सिद्धि अगर प्राप्त करनी है, हम सिद्धि स्वरूप, अंत में सिद्धि स्वरूप आत्माएं बनेंगे। जो संकल्प करेंगे वो प्रैक्टिकल हमें दिखाई देगा, सिद्धि स्वरूप हम स्वयं को अनुभव करेंगे। लेकिन कोई भी उपलब्धि या सिद्धि को प्राप्त करने की कला है, ये पहला लेसन पक्का हमारे जीवन में हो। कहते ये जड़ है हमारे जीवन का, ईश्वरीय जीवन रूपी पेड़ है, उसका ये जड़ है। अगर जड़ आपके पास है तो झाड़ जीवन रूपी ऑटोमेटिक होगा। अगर जड़ आपके हाथ में नहीं है तो आपका जीवन रूपी झाड़ जो है उस पर आपका अधिकार नहीं होगा, उस पर फल फूल दिव्य गुणधारी आपको अनुभव नहीं होंगे। इसलिए दिन रात एकांत में बैठकर कूट कूट कर घोट घोट कर इसका अभ्यास करें। सचमुच हम योगी बनना चाहते हैं तो सिंसियर होकर, बहुत स्वयं से ऑनेस्टी रखकर इस अभ्यास को पक्का करें। अगर इस अभ्यास पर आप अपना समय और शक्ति नहीं लगाते हैं तो चाहे और पचास साल भी इस मार्ग पर क्यों न चलते हो आप, आपके हाथ, आपकी झोली खाली ही रहेगी। इसलिए पुरुषार्थ का जो गुह्य राज ये है, क्योंकि यही हमारी अंतिम मंजिल है। तो कर्म करते समय इसका आंतरिक अभ्यास हमारा चलता रहे। दूसरी बात, कर्म करते समय कई कहते हैं हम बुद्धि का काम बहुत करते हैं, स्थूल काम करते समय बाबा को याद सहज कर सकते हैं, लेकिन जिस समय हम स्थूल काम, सूक्ष्म काम करते हैं, अकाउंट का या कोई भी जिसमें बहुत बुद्धि की आवश्यकता होती है, उस समय बाबा को याद नहीं कर सकते हैं। लेकिन बहुत जो चतुर बिजनेसमैन होते हैं वो क्या करते हैं, जिस जगह जितनी पूंजी उनको लगानी है उतनी बहुत इकोनॉमी से लगाते हैं। जहां पचास रुपया लगाना है वहां सौ रुपया नहीं लगाएंगे वो। तो जो हम सेवा कर रहे हैं उसके लिए चालीस परसेंट बुद्धि की आवश्यकता है, तो सौ परसेंट बुद्धि हम वहां ना लगाएं, लेकिन बची हुई साठ परसेंट जो है बुद्धि बाबा की तरफ हम फोकस करें, उसका डिस्ट्रीब्यूशन करें।
और जितनी आवश्यक परसेंटेज बुद्धि यहाँ है, उसके अलावा जो बची हुई परसेंटेज है वो बाबा की तरफ डाइवर्ट करें। साठ परसेंट बुद्धि बाबा की तरफ, चालीस परसेंट इधर, दोनों प्राप्तियां साथ साथ चलती रही। और ऐसा अभ्यास करते करते बाबा की तरफ हम बुद्धि का परसेंटेज बढ़ाते जाएं, साठ से सत्तर, अस्सी, नब्बे, हंड्रेड, ये क्षमता जब आप प्राप्त करते हैं, अनुभव करते हैं, समझ लो आप संपूर्णता के बहुत समीप हैं। संपूर्णता की स्थिति हमारी यही है कि परम धाम में सौ प्रतिशत बुद्धि हमारी निरंतर हो, ये हमारी संपूर्ण स्थिति की मंजिल है। लेकिन उसके लिए गुप्त पुरुषार्थ हम यही करते रहे। तो चाहे स्थूल कार्य हो चाहे सूक्ष्म कार्य हो, उसके लिए बहुत एक अच्छी युक्ति है। तो कर्म करते समय निरंतर बाबा की याद में हम खोए रहे, उसके लिए बहुत सुंदर एक प्रैक्टिकल युक्ति है। जहां ऑफिस में कार्य कर रहे हैं, किचन में काम कर रहे हैं, घर में काम कर रहे हैं, दार में काम कर रहे हैं, सेवा कर रहे हैं, उस समय आप बाप दादा को इमर्ज करके ऐसा अनुभव करो कि बाप दादा मुझे देख रहे हैं। जैसे किचन में माँ भोजन बनाती है, छोटा बच्चा बैठा है नीचे या चल रहा है, छोटा बच्चा है एकदम, तो वो भोजन बनाती है, तो भोजन बनाते समय उसका ध्यान भोजन में है, लेकिन साथ-साथ उसका ध्यान अपने बच्चे पर भी है। वो पूछता है, मम्मी क्या भोजन बना रही है मेरे लिए? तो जवाब भी वो दे रही है कि ये ये बना रही हूं। कर्म करते समय उसका ध्यान अपने बच्चे पर है कि बच्चा मुझे देख रहा है, तो वैसे ही बाप दादा मुझे हर पल हर घड़ी देख रहे हैं। प्रैक्टिकल अनुभव करें, न सिर्फ देख रहे हैं लेकिन मुझे सर्च लाइट दे रहे हैं, सकाश दे रहे हैं। न सिर्फ सकाश दे रहे हैं लेकिन मेरे स्थिति को वो वॉच कर रहे हैं। श्रीमत के आधार पर जो उनको अच्छा लगता है वही मुझे बोलना है, जो संकल्प उनको अच्छे लगते हैं वही मुझे सोचने हैं, जो कर्म उनको अच्छे लगते हैं वही मुझे करने हैं। तो सूक्ष्म चेकिंग हमारी चलती रहेगी। संसार में ब्रह्मा बाप से बढ़कर कोई भी व्यक्ति व्यस्त नहीं है। सबसे जास्ती व्यस्त, सबसे बड़ी जिम्मेदारी निभाने वाले ब्रह्मा बाप थे। तो सबसे जास्ती व्यस्त रहते हुए नंबर वन कर्म योगी का सैंपल बाबा बने, वो हमारे सामने सबूत हैं।
तो वो बन सकते हैं तो आप नहीं बन सकते हैं। तो एकदम बाबा ने उनको हल्का कर दिया। जो व्यस्त समझकर बहुत अपने को बाजी बोझिल समझते थे, टेंशन में समझते थे, एकदम हल्के फुल्के हो गए। इतना व्यस्त होते हुए भी कर्म योगी बाबा बने। मैं भी बन सकता हूं, मैं भी फॉलो कर सकता हूं। और इसके साथ साथ हमारा बीच बीच में अभ्यास चलता रहे कि कर्म करते समय हम स्वयं को स्थूल देह न समझें, लाइट और माइट की काया, दिव्य प्रकाश में काया अनुभव करते रहें। आत्मा जो शक्तियों का पुंज है, दिव्य प्रकाश में आत्मा है, तो ये शरीर, ये काया है, ये भी प्रकाश में है। आत्मा का जो लाइट है उसकी इंटेंसिटी इतनी बढ़ चुकी है, इतनी बढ़ चुकी है, जो मेरा शरीर भी ट्रांसपेरेंट बन चुका है, ट्रांस लाइट के तरह ट्रांसपेरेंट बन चुका है। अंग अंग से जैसे कि वो किरणें निकल रही है या ट्रांसपेरेंट हो रही है। एकदम हल्का फुल्का मैं स्वयं को अनुभव कर रहा हूं। तो ट्रिपल लाइट की स्थिति हमारी कर्म करते समय हो। निरंतर कर्म योगी बनने के लिए ट्रिपल लाइट की स्थिति हमें अनुभव करना ही है। पहला लाइट में ज्योति बिंदु है आत्मा, दूसरा मैं देह भी लाइट स्वरूप है, मेरा देह भी लाइट स्वरूप है। तीसरा मैं एकदम लाइट हूं, मैं एकदम हल्की फुल्की हूं, रिंचिक मात्र भी हेवीनेस या बोझ मुझ आत्मा पर नहीं है, एकदम लाइट हूं। तो ट्रिपल लाइट की स्थिति होने के बाद जो सुप्रीम लाइट है उससे ऑटोमेटिक आपका निरंतर कनेक्शन जुटा हुआ रहेगा। तो चार लाइट होने से चारों तरफ लाइट ही लाइट की अनुभूति आप करते रहेंगे, चारों तरफ आपसे लाइट ही लाइट रिफ्लेक्ट होता जाएगा या रेडिएट होता जाएगा, फैलता जाएगा। क्योंकि जो हमारी स्थिति होती है उस स्थिति का प्रभाव जो है जहां हम रहते हैं उस वायुमंडल में, उस क्षेत्र में होता है। आपने देखा होगा कि साठ का जो बल्ब है उसका अपना क्षेत्र होता है, हजार का बल्ब जो होता है उसका अपना क्षेत्र होता है, उतने क्षेत्र में उसकी लाइट फैलता है। तो ऐसी ये जो आत्मा रूपी बल्ब है इसका दिव्य प्रकाश जो है जितना जितना बढ़ता जाएगा उतना उतने क्षेत्र में वो प्रकाश की किरणें, वो वाइब्रेशंस ऑटोमेटिक कार्यरत रहती हैं।
इसलिए कहा गया है योगी आत्माओं को आभा मंडल या ओरा बोला होता है। जो भी महान आत्माएं होती हैं, योगी आत्माएं होती हैं, उन्हों आजू बाजू में लाइट का क्राउन दिखाते हैं। क्यों दिखाते हैं? क्योंकि उन्हों के मन में हमेशा बहुत सुंदर पवित्र संकल्प प्रवाहित होते रहते हैं और बहुत सुंदर पवित्रता की स्थिति उनकी होती है, लाइट स्वरूप स्थिति उनकी होती है। जहां ऐसी योगी आत्माएं जाते हैं, जहां कदम रखते हैं, वहां ऐसे प्योर वाइब्रेशंस वहां छोड़ कर आते हैं। इसलिए कहते हैं योगी आत्माएं ही निरंतर सेवा करते रहते हैं, अखंड सेवा करते रहते हैं, क्योंकि वो जहां जाते हैं वो वाइब्रेशंस अपने फैलाते रहते हैं। हम्म? तो गुप्त रीति से हमारा यह भी अभ्यास चलता रहे, क्योंकि धीरे धीरे हमें अपनी मंजिल तक पहुंचना ही है। इस आबू की पहाड़ियों पर अंतिम दर्श ऐसा होगा, इस आबू की पहाड़ियों पर चारों ओर लाइट के फरिश्ते ही फरिश्ते नजर आएंगे। परिया कहते हैं ना, परिया उड़ती रहती है, फरिश्ते उड़ते रहते हैं, एंजल्स जो है वो हमेशा उड़ते रहते हैं। तो ये जो पहाड़ियां हैं, चारों तरफ फरिश्तों की ही महफिल यहाँ सभी अनुभव करेंगे। लेकिन उसके लिए लंबे समय का अभ्यास हमारा आंतरिक चलता रहे, क्योंकि फरिश्ता की स्थिति भी हमें इस अव्यक्त वर्ष में, इस फरिश्ते वर्ष में हमें फरिश्ते की स्थिति के अनुभव जरूर करने हैं। जनवरी तक हम इस वर्ष का थोड़ा सा जो भी समय बचा हुआ है, इसमें हमें फरिश्ते स्थिति के अनुभव जरूर करने हैं। जो आत्माएं फरिश्ते स्थिति के अनुभव करेंगे, उनके आधार पर ही वो आगे चलकर धीरे धीरे फरिश्ते स्थिति को बढ़ाते जाएंगे, डेवलप करते जाएंगे और जल्दी ही संपूर्ण स्थिति को प्राप्त करके उस संपूर्ण स्थिति के द्वारा विश्व की सेवा, बेहद की सेवा करते रहेंगे। उन्हों को बेहद की सेवा करने का गोल्डन चांस मिलेगा, क्योंकि समय बहुत कम है और थोड़े समय में हमें बहुत बड़ी सेवा की जिम्मेदारी को पूरा करना है। बाबा ने कहा ना कल, जो सच्चे स्नेही बच्चे हैं वो बाप की आशाओं को पूरा करने में हमेशा व्यस्त रहते हैं। तो बाप की क्या आशा है? बाबा हमसे क्या चाहते हैं? कुछ नहीं चाहते हैं, सिर्फ एक ही बात चाहते हैं, इस तीनों लोगों में बाप की प्रत्यक्षता हो। मेरे बच्चे जो हैं, जिन्हों को मैंने अडॉप्ट किया, वो मेरा नाम बाला करें और इस दुनिया को परिस्थान बनाएं। यही बाबा की चाहना हम बच्चों से हैं।
तो आज्ञाकारी बच्चे जो है, जो वफादार बच्चे होते हैं, जो सच्चे स्नेही बच्चे होते हैं, इस कार्य में हमेशा बिजी रहते हैं, व्यस्त रहते हैं। उनको सदैव तात लगी रहती है कि बाबा को मैं अपने स्थिति के द्वारा कैसे प्रत्यक्ष करूं, क्योंकि बाबा की प्रत्यक्षता जो होगी इस संसार में, वो योगी आत्माओं के माध्यम से होगी। क्योंकि बाबा निराकार हैं, बाबा की शक्तियां गुप्त हैं, भले सर्वशक्तिवान हैं, लेकिन उसकी गुप्त शक्तियां जो हैं इस संसार में योगी आत्माओं के साकार माध्यम से होगी। साक्षात्कार मूर्त ऐसी योगी आत्माएं जो बनेंगे, उन्हों को जब वो देखेंगे सारी दुनिया वाले कि इतनी रचना सुंदर है, इस जिसकी रचना इतनी सुंदर है वो कितना सुंदर होगा, ऑटोमेटिक सभी के इशारे उसके तरफ जाएंगे। तो ये कितना सौभाग्य है, ये बाप को प्रत्यक्ष अपने स्थिति के द्वारा हम करें, वो गोल्डन चांस लें, बहुत ऊंचे भाग्य की निशानी है। दूसरी बात, बाबा ने जो कल मुरली चलाई, जो सच्चे स्नेही बच्चे होते हैं वो सदैव स्नेह में समाये रहते हैं। सच्चे स्नेही बच्चे जो है सदैव स्नेह के सागर में हमेशा समाये रहते हैं, खोए रहते हैं, डूबे हुए रहते हैं। आप देखेंगे कि बाबा पांच हजार वर्ष के बाद हमारे सामने आकर खड़े हैं। इतने लंबे समय की हमारी इंतजार थी, उसको पाने की जो तड़फन थी, उसके बाद आकर सामने हमारे विराजमान हैं और वो हमसे एक चीज मांगते हैं, मुझे एक चीज आपसे चाहिए, क्या दोगे? मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए, मैं आपसे सच्चा स्नेह, दिल का स्नेह, जिगरी प्यार चाहता हूं। उसका कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए मैं आया हूं। मैं कॉन्ट्रैक्टर हूं, मैं आपका जिगरी प्यार का कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए आया हूं। मैं वो चाहता हूं आपसे। आप थोड़ा सा तिरसठ जन्मों के जीवन पर जो है दृष्टि झांक लो जरा, कितने कड़वे अनुभव हमने किए हैं, माया ने हमें कैसे लताड़ा, रोते रहे। क्यों? क्योंकि हमारा जो दिल का सच्चा स्नेह है वो हम कई आत्माओं के साथ में उसका बिजनेस करते रहे, कई आत्माओं के साथ उसका बंटवारा करते रहे। दस परसेंट बाप से, दस परसेंट मां से, बीस परसेंट इससे, बीस परसेंट इससे, ऐसे टुकड़े टुकड़े करते करते बंटवारा रहे, करते रहे। और सभी से हमें कटु अनुभव हुए, सभी ने हमको धोखा ही दिया। तो जिस प्यार का सौदा आत्माओं के साथ में, वैभव के साथ में हमने किया और धोखा खाया, क्यों ना वो जिगरी प्यार उस बाबुल को, इस प्रियतम को हम समर्पित कर दें, क्योंकि हमारा भविष्य उज्जवल बनाने वाला वही एक विश्वास पात्र है। क्योंकि परमात्मा का प्यार जो है विश्वास पात्र है, आत्माओं का प्यार विश्वास पात्र नहीं है, कभी भी वो धोखा दे सकते हैं। God's love is reliable love. God's love is everlasting love. अविनाशी प्यार है। आत्माओं का प्यार अविनाशी नहीं है, विनाशी है। तो क्यों ना हम उस प्रियतम के साथ सर्व संबंधों का अनुभव करें, क्योंकि बुद्धि को हमने बहुत भटकाया। अब भटकी हुई बुद्धि को क्यों ना हम एक ठिकाना दे दें। विदेश में एक शॉपिंग सेंटर होता है, वहां जो भी चीज आपको चाहते हैं एक ही जगह जाने से सभी चीजें मिलती हैं, उसको शॉपिंग सेंटर कहते हैं। एक चीज यहां से लिया, वो चीज दूसरे दुकान से, उसके लिए वहां भटके, वहां जाए, ऐसा नहीं होता है। एक बार आप एक शॉपिंग सेंटर में जाओ, जो चीजें चाहिए आप लेके एक ही ठिकाने से चलो। तो बाबा ही ऐसा है जिससे सर्व संबंधों का रस हम अनुभव कर सकते हैं। सर्व संबंधों का, सर्व रसों का भंडार जो है वो सत्यम शिवम सुंदरम है। तो क्यों ना हम दिल का प्यार जो है उसको समर्पित कर दें। और इस संसार में सबसे भाग्यशाली आत्माएं वो हैं। कौन से भाग्यशाली आत्माएं हैं? जो परमात्मा के नैनों के सामने है वो तो भाग्यशाली हैं, लेकिन उनसे भी बढ़कर भाग्यशाली वो आत्माएं हैं जो परमात्मा की नैनों में समाये रहते हैं। इससे बढ़कर इस संसार में और कोई ऊंचा भाग्य नहीं है। जो परमात्मा की नैनों में समाये रहते हैं, ये सबसे ऊंचा भाग्य इन तीनों लोगों में है। लेकिन वो श्रेष्ठतम भाग्य जो है ऐसे सच्चे स्नेही बच्चों को ही प्राप्त होता है।
क्योंकि भाग्य प्राप्त करने का या भाग्य बनाने का एक ही बार हमें इस ड्रामा में चांस मिलता है। क्यों ना हम सौ प्रतिशत प्यार उसको दे दें। हम्म? कहीं कहते हैं अमृत वेले हम बाबा को याद करते हैं, बहुत अच्छी बात है, करना चाहिए। लेकिन सबसे जबरदस्त बात वो है जो अमृत वेले भगवान जिनको याद करता है कि मेरे ये अनन्य योगी बच्चे, अनन्य मेरे लाल जो है इस संसार में महान कार्य कर रहे हैं। भगवान भी उनको याद करता है। हम उसको याद करते कोई बड़ी बात नहीं है। हमारा मतलब है हमें उससे कुछ चाहिए, शक्तियां चाहिए, लेकिन उसका हमसे कुछ मतलब नहीं है। निस्वार्थ प्यार देने वाला वो एक ही है। ये जो संसार है ये स्वार्थ की डोरी में बंधा हुआ है। स्वार्थ का जो धागा है इस संसार को उसने बांधा हुआ है। अगर वो धागा नहीं है तो ये संसार बिखर जाएगा, ये संसार नहीं चल जाएगा, चलेगा। लेकिन एक ही बाबा जो है वो निस्वार्थ प्यार हम बच्चों से करता है। तो सारे दिन भर में बाप के रूप में, माँ के रूप में, टीचर के रूप में, सदगुरु रूप में, सखा के रूप में, साजन के रूप में उसको हम याद करते रहें तो ऑटोमेटिक कर्म योगी बनते जाएंगे। कर्म करते समय जिससे हमारा बहुत जिक्र स्नेह है, ऑटोमेटिक उसकी तरफ हमारी बुद्धि जाती है, न चाहते हमारी बुद्धि जाती है। जिसने हमें जन्म दिया, जिसने हमें इतना श्रेष्ठ जीवन दिया, जो हमारा जीवन को अलौकिक पालना दे रहा है, जीवन को आगे बढ़ा रहा है, तो उसके प्रति हमारा जिक्र स्नेह न हो, ऐसा हो नहीं सकता है। हम्म? तो उस प्यार के सागर में सदा खोए रहे, स्नेह के सागर में सदा खोए रहे, तो ये दुनिया की जो भी बातें, दुखदाई बातें जो हैं, उस पर असर नहीं कर सकती हैं। एकदम अंडरग्राउंड चले जाएं। कहते हैं ना, इस दिल रूपी तख्त पर हमने कई आत्माओं को बिठाया, अब ये तख्त जो है उस एक को मैंने दे दिया। किसी भी आत्मा को यहाँ इस तख्त पर बैठने का अधिकार नहीं है। बाबा मिला, बाबा ने मुझे बहुत प्राप्तियों से भरपूर किया, मेरी आशाएं जो है पूर्ण हो चुकी हैं। भी एक ही मेरी आशा है। कौन सी आशा है? अंतिम आशा है, मुझे इस दुनिया से कुछ नहीं चाहिए, मेरी एक ही अंतिम आशा है। कौन सी आशा है? हम्म? इस दिल रूपी मंदिर में इस दिल रूपी मंदिर में उस दिलाराम को बिठाकर जिसने मेरे दिल को आराम दिया, सच्ची राहत दी, शीतलता प्रदान की, उस दिलाराम सत्यम शिवम सुंदरम को बिठाकर उसको सदा देखती रहूं, उसके सुंदरता को सदा निहारती रहूं, उसके ही सदा गुण गाती रहूं और बस इस संगम की अनमोल घड़ियां जो है उसमें ही बिताती रहूं। मुझे और कुछ नहीं चाहिए, क्योंकि सर्व प्राप्तियों का भंडार जो है वो मेरा बन चुका है। उसकी ही महिमा के गीत में सदा गाती रहूं, गुनगुनाती रहूं, सच्ची पुजारिन, सच्ची जोगन बनकर बस उसको ही निहारती रहूं। ये सच्चे स्नेह की निशानी ये है। बुद्धि रूपी नेत्र में नूर के समान वो समाया हुआ हो, वो विराजमान हो। ऐसे ही योगी आत्माओं को बाबा अपने पलकों पर बिठाकर घर ले जाएंगे। दुख दर्द की थोड़ी सी भी रिंचक मात्र भी आंच जो है, असर जो है, ऐसे बच्चों पर नहीं होगा, क्योंकि अंतिम समय दो परीक्षाओं से हमें पास होना होगा। एक सेकंड में अपने देह से न्यारा होना होगा। जब हम परिस्थिति में रहेंगे, एक सेकंड में हमें देह से न्यारा होना होगा और दूसरा उसी क्षण परम धाम में उस प्रियतम के साथ स्वयं को अनुभव करना होगा। ये हमारा अंतिम पेपर है और सच्चा स्नेह अगर हमारा बाबा से होगा तो उस पेपर में हम फुल मार्क्स लेंगे। ओम शांति। परिचय, परिचय तो आपको यहाँ पता ही है। शरीर का नाम आत्म प्रकाश है और लगभग 20 साल से इस ज्ञान मार्ग पर चल रहा हूँ। नागपुर महाराष्ट्र सेंटर से निकला हूँ। तो लौकिक में मैं उस समय एमएससी करता था, तो एमएससी में यूनिवर्सिटी को टॉप किया था मैंने, मुझे गोल्ड मेडल भी मुझे मिला। तो जैसे उस यूनिवर्सिटी को टॉप किया तो इस यूनिवर्सिटी को भी अच्छी तरह से नंबर आगे लेने के लिए समर्पित लाइफ को बिताया, अपनाया और 17 साल से यहाँ किचन में टोली बनाने की सेवा पर उपस्थित हूँ। ओम शांति।